तैंक यू नरेंद्र मोदी जी 5 अगस्ट 2020 को आयोध्या जाएंगे और मंदिर का शिला न्यास करेंगे कुछ दिनों से ये बाते चल रही हैं और हम सब इस बात का इंतजार कर रहे हैं कब अभव राम मंदिर बनेगा इस बात का इंतजार तो सालो साल हो गए सब इंतजार करते रहे और अभी भी इंतजार है पर कुछ बाते जरा जान लेना आज की तारीक में जरूरी है ये मोदी जी शिला न्यास करने जा रहे है राम मंदिर का कमाल की बात है वेदों में लिखा गया है और मैं वेदों को साक्षी मान के ये बात कह रहा हूँ और ऐसा नहीं है के मन से कह रहा हूँ मुझे कुछ लोगों से जो वेद जानते हैं उन से ज्यान प्राप्त करके मैं ये बात कर रहा हूँ वेदों के मताबिक किसी भी जमीन पे अगर कोई कंस्ट्रक्शन करना है तो रीति रिवाजों के ये तीन स्टेप महत पूर्ण है पहला भूमी पूजन, दूसरा शिलान्यास और तीसरा बांध काम या कंस्ट्रक्शन ये तीन कदम होते हैं किसी भी रीति रिवाज, हिंदु़िज्म के रीति रिवाज को फॉलो करने के अगर आप कोई बिल्डिंग बनाना चाहते है अब याद रहे कि श्री नरेंदर मोदी हम लोगों ने ये सुना है कि 5 अगस्ट 2020 को अयोध्या जाके अमान में लीजिए ओफिशल रिकॉर्ड्स के हिसाब से नरेंदर मोदी अयोध्या पहली बार जाएंगे अगर उनके रिकॉर्ड्स निकालके देखा जाए तो आधिकारिक रूप में वो आज तक अयोध्या नहीं गए है पता नहीं किस बात का उनको बैर था राम लला से बड़े हिंदुवादी बनते हैं कि ऐसे कैसे इतने बड़े नेता है हिंदुवादी फ्रंट के भारती जनता पार्टी के कि राम लला को देखने आज तक नहीं गए ये आधिकारिक रूप से रिकॉर्ड में है खेर आगे बढ़ते हैं कि शिलान्यास करने के लिए मंदिर का 5 अगस्त 2020 को जा रहे हैं आप लोगों की जानकारी के लिए देश की जानकारी के लिए जिनको पता है उनको दुबारा याद दिलाने के लिए जिने नहीं पता है उन्हें पहली बार बताने के लिए और नरेंदर मोदी को ये याद दिलाने के लिए कि इस देश में भारतियंता पार्टी की एक बहन है जो राजनेतिक नहीं है अपने आप में कहने के लिए उसका नाम है विश्व हिंदू परिशद VHP और भारतियंता पार्टी की तरही RSS में से निकली एक पांख है राश्टी SOM सेवक में से निकली एक पांख है लोगों को याद करा दिया जाए और ये मेरा फर्ज है याद कराना कि अशोक सिंगल विश्व हिंदू परिशद के चीफ रहे सालों साल और राम मंदिर बनाने के लिए बहुत उन्होंने मेहनत करी ये हमने हमेशा सुना है अशोक सिंगल वो व्यक्ती हैं जिनोंने 1989 में विश्व हिंदू परिशद के चीफ बतौर साथ में महनत अवैद्यनात जो गोरगधाम मट के चीफ हुआ करते थे जो आजकल उनके स्पिरिच्वल पुत्र योगी आदितिनात समालते हैं तो 1989 में विश्व हिंदू परिशद के अशोक सिंगल जो मेन बॉस थे उनके साथ गोरगधाम मट के गोरगपुर के महनत अवैद्यनात साथ में और बड़े लोग जिसमें एक नाम नित्यदास का भी है जो उस समय राम जनम भूमी न्यास वगेरा के साथ जुड़े हुए थे और उन्होंने कहा जाता है जीवन भर इस मुहिम को चलाया ये लोग ततकाली 1989 में केंद्रिय मंत्री शिरी भूटा सिंग के साथ मिल करके एक समझोते पे सिगनेचर करते हैं दस्तकत करते हैं एक समझोता बनाते हैं जिसके तहत अगस्त 1989 के अलाबाद हाई कोर्ट में चल रहे मामले के कुछ इंटरिम आदेशों के तहत इन लोगोंने सरकार से गुहार लगाई के हम शिलान न्यास करना चाते हैं बूमी पूजन करना चाते हैं और जब तक इस मामले का इस मसले का हल नहीं आता जिसे हम राम जनम भूमी बाबरी मस्जित केस के नाम से जानते हैं तब तक हम आगे नहीं बढ़ेंगे इस मसौदे पर ओफीशली भारत सरकार के साथ केंद्रिय मंत्री बूटा सिंग की हाजरी में और दूसरों की हाजरी में अशोक सिंगल भी एक्स पी चीफ, नित्यदास और मांत अवेदिनात इन लोगों ने साइन किये और मन्जूरी दी क इंद्र सरकार ने, जो के राजीव गांधी की सरकारती, के आप जा करके आयोग्या में जिस पूरे मैटर पे जो केस चल रहा है, जहां राम मंदिर बनाने की आप गोहार लगाते हैं, जहां बावरी मस्जिद खड़ी हुई है, वहाँ पे मस्जिद से बाहर, लेकिन उस से, सिंग द्वार कहलाता है, यानि के प्रमुप एंट्री गेट, जो ये परिसर बनाना चाहते हैं पूरे मंदिर का, वहाँ पे आप शिलान्यास कर सकते हैं, ये राजीव गांधी की गौर्रमेंट के साथ इनका समझोता लिखित में हुआ, या दिला दू, 9 नवेंबर 1989, 9 9 नवेंबर को, 1989 में, विश्व हिंदू परिशक के अशोक सिंगल, अपने साथ कई कारे करताओं को, साधू संतों को, इत्यादियों को ले करके, अयोध्या पहुँचते हैं, याद रहे, लाकों की संध्या में, कार सेवक, इटे, लाके रख चुके थे, अयोध्या में, जिससे उनकी इच्छा थी, के राम मंदिर बनेगा, याद रहे, के उस समय फैजाबाद डिस्ट्रिक्ट, जो आज अयोध्या जिला नाम से जानी जाती है, फैजाबाद जिले के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट डियम, अर्थात कलेक्टर, मेरे क्याल से उनका नाम था, आर ऐसे श्रिवास्तव, अगर मैं सही हूँ तो, उन्हों ने ये कहा भी था केंद्र सरकार को, कि यदि इटे आ गई, तो शिलान्यास नहीं रोक पाएंगे, ये सारी बाते हो चुकी थी, लेकिन केंद्र सरकार ने विश्व हिंदू परिशद की, इस बात को एक्सेप्ट क स्केच है, इनका जो प्रोग्राम है, कि राम मंदिर तो मंदिर अकेला नहीं पूरा परिसर है, और परिसर की शुरुवात एक दर्माजे से होती है, गेट से होती है, जिन लोगों ने ताज महल देखा होगा, तो ताज महल का एक में एंट्री है, वैसे तो तीन एंट्री है और एक तरफ जमना नदी है लेकिन जो मेन एंट्री है वो परिसर की शुरुआत होती है तो इसी तरीके से जो इनके नक्षे में राम मंदिर बनाने का नक्षा जो विश्व हिंदू परिशन ने अर्थात RSS और BJP वगएरा ने जो बना रख़ा था उसका जो सिंग द्वार है वहाँ जो लोकेशन आती है बिलकुल मस्जिद के नजदीक सामने वहाँ पर 9 नवंबर 1989 को वी एचपी के सिंगल और उनके कारे करताओं ने एक गड़ा थोदा गड़े का नापता 7 फुट उचाई 7 फुट गेराई 7 फुट चोड़ाई 7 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 फुट बैसाथ फुट का एक गड़ा होदा सिंग द्वार पे जो के परिसर का प्रमुक प्रवेश द्वार होता है नक्षे के मुताबिक और वहाँ पे कमलेश चौपाल के हाथ से इंट रखवाई गई स्वभाविक है कि जब शिला न्यास हो रहा है तो भूमी पूजन तो वो करी चुके थे क्योंकि वेदों के हिसाब से पहले भूमी पूजन होता है फिर शिला न्यास होता है आधार शिला रखी जाती है ततपश्चात उसके ऊपर कंस्ट्रक्शन होता है यही वेदों का तर अगर नहीं जानते हैं, तो आप अकबार निकाल के देख लीजिएगा. आपको 15 दिसंबर 1989 का India Today भी मिलेगा और अन्ने नियूस पेपर भी मिलेगे, जिसमें साफ तौर के लिखा है और अशोक सिंगल ने एकसेप्ट किया है, माना है, ये कहते हुए कि शिला नियास तो हमने कर दिया 9 नवंबर 1989 को, ये विश्व हिंदू परिशद के मेन, उस समय के अशोक सिंगल के शब्द हैं, कि हमने 9 नवंबर 1989 को शिला नियास कर दिया है, वो उससे आगे जरूर कहते हैं कि अब तो जितना भी खून भाना पड़ेगा, अब हम मंदिर बना के रहेंगे, उस बात को छोड़ दीजिए, लेकिन प्राइमरी चीज ये है, ये विश्व हिंदू परिशर, जो के RSS की पांख है और भाजपा की बहन है, उसके चीफ ने खुद करवाया, और 9 नवंबर 1989 को, सो कॉल्ड राम मंदिर, जो राम लला के एवस में के लिए बनाया जा रहा है, जब बनाया जाएगा उस समय की सोच के हिसाब से, उसका शिलार्यास कर दिया था, ये ओफिशल रिकॉर्ड्स है, ये आधिकारिक रिकॉर्ड्स है, इसमें कोई भी दोराय नहीं बन सकती, अब उनके हमारा तो हिंदु तो नहीं है, हमारा तो हिंदु इसम है, पर उनका हिंदु इसम की जगे हिंदु तो है, क्या अपने उन से बड़े हो गए, क्या नरेंदर मोदी अशोक सिंगल से बड़े हो गए, क्या नरेंदर मोदी वीच्पी से बड़े हो गए, बीजेपी से ब पढ़िये वेदों को एक जगे पे एक बार भूमी पूजन होने के बाद जब शिला न्यास हो जाता है किसी एक इंटेंशन के साथ कि मुझे खला चीज बनानी है तो उसका दोबारा शिला न्यास नहीं होता ऐसे थोड़ा मन बनाया हर साल कौँच गए चलो एक इट और लगा आप तो शिराम का अपमान कर रहे हैं आप वेदों का अपमान कर रहे हैं आप पुराणों का अपमान कर रहे हैं आप संस्कृती का भार्दी संस्कृती का अपमान कर रहे हैं आप विश्नु का अपमान कर रहे हैं ब्रह्मा का कर रहे हैं शिव का कर रहे हैं अयोज्या का कर कौन? नरेंदर मोदी अमक कमाल की बात है जब भाईया एक बार भूमी पूजन के पश्चाथ आज से 31 साल पहले 31 यर्स पहले 9 अवंबर 1989 को हुद विश्व हिंदू परिशद ने शिलान्यास भारत सरकार के साथ मिल करके अर्था बाद सरकार की मंजूरी से यानि उससे में राजीव गांदी की कॉंग्रेस की सरकार थी उन्होंने जब अपनी मंजूरी दे दी थी बूटा सिंग मिनिस्टर थे रिटिन हस्ताक्षर है हवा में बात नहीं है टेपर वर्ख है समझोता है कलेक्टर की रिपोर्ट्स है खुद विएच पी के अपने शब्द है नित्गोपाल दास के शब्द है महें तवेदनात साथ में थे इन लोगों ने मिल करके जब अल्रेड़ी राम लला के मंदिर यानि के राम जनम भूमी मंदिर कशिलानियास कर दिया है तो नरिंदर मोदी जी आप वहां क्या करने जा रहे हैं आप हमाराजरीती करने जा रहे हैं आप ड्रामा करने जा रहे हैं आप राम को बदनाम करने जा रहे हैं आप हिंदू जिम को बदनाम कर रहे हैं आप वेदों के खिलाफ जा रहे हैं, आप क्या करने क्या जा रहे हैं। क्या करने जा रहे हैं। थीक है, सुप्रीम कोड का ओर्डर आ गया, वहां पे मंदिर बनेगा, ये आ गया। हम लोग अभी कुछ नहीं कह रहे हैं, उस बात पे, मेरी पर्सनल ओपिनियन कुछ भी हो। क्योंकि मेरी पर्सनल ओपिनियन तो ये कहती है, कि किसी का घर तोड़ कर के मैं अपना घर नहीं बना सकता, भगवान राम भी नहीं बनाईगे। बगमान राम ने रामायन के हिसाब से लंका जीत ली थी लंका तोड़ के उन्होंने अपना वाप एक किलाली बनाया था तो ये तो आप लोगों का जो भी हिंदुत्तो का गंदापन है हिंदुईजिम का नहीं ये जो हिंदुत्तोवादी लोग हैं जो सावरकर और शामा प्र कहा था कि हम अलाबाद हाइकोर्ट में जानते हैं कि सादू सभा जो है वो क्या कहेगी सादू सभा ये कहेगी ये मर्क कीजेगा अशोक सिंगल के शबने अन रिकॉर्ड है हवा में नहीं कहता मैं कभी कुछ उन्होंने ये कहा था अशोक सिंगल ने विश्व हिंदु परिशद के चीव ने 1989 में कि साधू सवा अलाबाद हाई कोट में ये कहेगी कि आप इस मस्जिद को कहीं और शिफ्ट कर दीजिए अताकी हम मंदिर बनाएं यानी खुद विश्व हिंदू परिशद RSS इनका 1989 में कोई उद्देश नहीं था कि मस्जिद को नुकसान पहुँचा है फिर निकल के आता है कि 1992 में दिसम्बर के महीने में क्या हुआ भूमी पूजन के पश्चाच शिलानियास होता है वेदों के इसाब से विश्व हिंदू परिशद खुद इस जगे का सबके साथ मिलकर के 1989 में राजी गांदी की सरकार की मन्जूरी से उस जगे का शिलानियास कर चुकी है बोलिए मोदी जी आप वहां कौन सा मंदिर का घंटा बजाने जा रहे हैं क्या करने जा रहे हैं आप महारा राजी नीती करने जा रहे हैं आप वहां पे एक ऐसी हीट रखवाना चाहते हैं जिस पे आपका नाम हो अगर राम से इतना ही प्यार था नरेत्र मोदी तो अपने जिंदगी के इतने सालों में एक बार भी आप अयोध्या क्यों नहीं गए इतना अगर राम से प्यार था अगर इतना राम को चाहते थे मिस्टर मोदी तो एक बार तो चाहते एक बार ओफिशल रिकॉर्ड के हिसाब से आपने तो राम लला की मूर्थी की आज तक प्रत्यक्ष दर्शन नहीं किये आप अयोध्या नहीं गए ओफिशली राम से इतनी दुश्मनी अरेंद्र मोदी शिला न्यास कर रहे है भगवान राम के मंदिर का अब ये शरम करो शरम करो बत्तमीजो आखरी शब्द तुमारे लिए यही है अगर राम इस जमीन पे प्रत्यक्ष प्रकट हो गए ना तो मोदी और भाजपा वालो तुमारे पिछवारे में इतने बान मारेंगे ना शरी राम के भूल जाओगे राम का नाम लेना